नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से भी बड़ा झटका लगा है और ये झटका इस रूप में है कि उनके जो वकील हैं और जाने माने अधिवक्ता हैं अभिषेक मनु सिंघवी, वो यहाँ भी हाई कोर्ट की तरह इस पूरे मामले को, इस पूरे शराब घोटाले को राजनीतिक रंग देने की चेष्टा कर रहे थे। और सुप्रीम कोर्ट की जो दो सदस्यीय खंडपीठ गठित की गई है उसके सामने ये दलीलें देने की कोशिश कर रहे थे कि साहब, चूंकि लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव में इनको प्रचार से दूर रखना था, इसलिए इनकी गिरफ्तारी की गई है। और वो कह रहे थे कि इस मामले की तत्काल सुनवाई हो। आपको याद होगा हाई कोर्ट में भी इन्होंने कुछ इसी तरह की जल्दबाजी दिखाई थी और इसी तरह की राजनीतिक बयानबाजी कोर्ट में खड़े होकर के करने की कोशिश की थी। यानी उन चीजों पर वो धूल डालने की कोशिश कर रहे थे जो गंभीर एलिगेशन अरविंद केजरीवाल पर, के कविता पर, मनीष सिसोदिया पर, विजय नायर पर, संजय सिंह पर, शराब कारोबारियों पर और इनके पूर्व नौकरशाहों पर लगे हैं शराब घोटाले को लेकर के और 100 करोड़ की रिश्वत लेकर के। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस ने साफ कर दिया, जब ये जिद कर रहे थे कि इसी शुक्रवार को यानी 19 अप्रैल को इस मामले को आप सूचीबद्ध कर दें, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम जल्दी की तारीख देंगे पर 19 को सुनवाई नहीं कर सकते। और सुप्रीम कोर्ट जब ये लगातार दलीलें दे रहे थे, और दलीलें भी किस तरह की थी, कुछ जो सुप्रीम कोर्ट में अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा और जज साहिबान ने कहा, वो जरा संवाद सुनिए। सिंघवी ने कहा कि साहब, मैं कुछ फैक्ट्स सामने रखना चाहता हूं जो कोर्ट को चौंका देंगे।
तो जस्टिस खन्ना ने कहा कि हमें नोटिस जारी करने दीजिए। सिंघवी ने कहा कि तारीख थोड़ी पास रखिएगा इसी शुक्रवार को। तो जस्टिस खन्ना ने कहा कि हम आपको करीब की तारीख दे सकते हैं, लेकिन वो तारीख नहीं जो आपने सुझाई है, यानी 19 अप्रैल को हम सुनवाई नहीं करेंगे। सिंघवी ने कहा कि हम केवल ये कह रहे हैं कि ये गिरफ्तारी सामान्य नहीं है। केजरीवाल का नाम आईसीआईआर, ईसीआईआर या चार्जशीट में नहीं है। पंद्रह बयान हैं, गिरफ्तारी केवल इसलिए थी ताकि केजरीवाल चुनाव प्रचार ना कर सकें। तो सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि हम इस दलील का विरोध करते हैं। जस्टिस खन्ना ने कहा कि 29 अप्रैल से शुरू हो रहे हफ्ते में सुनवाई करेंगे। तो सिंघवी ने कहा कि हम आपसे और जल्दी सुनवाई की अपील कर रहे हैं। जस्टिस खन्ना ने कहा कि जितनी जल्दी सुनवाई कर सकते हैं उस दिन की तारीख आपको दी है। इसका मतलब क्या है? देखिए, इसका मतलब ये है कि अभी जो ये हाई कोर्ट के द्वारा इनकी दलीलें खारिज किए जाने के बाद और हाई कोर्ट की जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा ने इनको यही बातें कही थी ना, इनको यही बातें समझाई थी कि ये जो मामला केजरीवाल बनाम सेंट्रल गवर्नमेंट बनाने की कोशिश हो रही है, ये केजरीवाल बनाम सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है, ये केजरीवाल बनाम ईडी है। लेकिन इन लोगों के सारे बयान आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। ये शराब घोटाले की बात ही नहीं करते, ये सौ करोड़ रुपए रिश्वत लेने की बात ही नहीं करते, स्वीकार ही नहीं करते। ये अपने डिवाइसेस, अपने मोबाइल फोन तोड़ चुके हैं, नष्ट कर चुके हैं। ये चीज़ों को लगातार छिपाते आ रहे हैं और ये लगातार इस मामले को एक राजनीतिक रंग देकर के इस चुनाव में भी बेशर्मी के साथ इसका राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। जबकि वस्तु स्थिति ये है कि अरविंद केजरीवाल को बहुत तथ्यों के साथ, दस्तावेजों के साथ, मनी ट्रेल के मिल जाने के बाद ही गिरफ्तार किया गया है। और हाई कोर्ट की जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा ने ये स्पष्ट बता भी दिया था कि इसमें ईडी ने कोर्ट के सामने भरपूर तथ्य रख दिए हैं और वो उनसे संतुष्ट थी। इसी के बाद इनकी जो दलील थी, इनकी जो चुनौती थी, गिरफ्तारी को ही एक तरीके से ये चुनौती दे रहे हैं कि मेरी तो जो गिरफ्तारी है यही अवैध है। तो इनकी सारी दलीलों को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया था।
अच्छा, हाई कोर्ट में भी इनको झटके लगे जिस तरीके से अभी सुप्रीम कोर्ट में झटका लगा है। ये हाई कोर्ट में भी तत्काल सुनवाई की अपील कर रहे थे। इनकी दलील थी कि साहब कल तो शायद वो ईद थी या क्या था, एक त्योहार था। फिर शुक्रवार को एक लोकल त्योहार पड़ रहा है, सैटरडे संडे को छुट्टी रहती है, तो ये चार दिन चले जाएंगे, यानी सरजी जो हैं वो तिहाड़ में चार दिन और रहेंगे। एक्चुअल में अभिषेक मनु सिंघवी को, उनके दूसरे वकीलों को, उनकी लीगल टीम को, और मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल को भी इस बात की चिंता ज़्यादा है कि वो तिहाड़ में ज़्यादा समय ना रहें और फटाफट बस बाहर निकल आएं और अपने चुनाव प्रचार में जुट जाएं और बाहर आकर के फिर मोदी सरकार के खिलाफ जो है मोर्चा खोलें। लेकिन हाई कोर्ट ने भी कहा कि ये राजनीतिक मामला नहीं है, ये ईडी और केजरीवाल के बीच का मामला है। बड़ी सीधी सी बात है कि ये भ्रष्टाचार से, घोटाले से जुड़ा हुआ मामला है, रिश्वत से जुड़ा हुआ, मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा हुआ मामला है और इसीलिए पीएमएलए कोर्ट ने इनको तिहाड़ भेजा है, न्यायिक हिरासत में भेजा है। इनके समझ में आया नहीं, आ तो गया होगा, पर सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट में भी इन्होंने यही कहा था कि तत्काल इस मामले की सुनवाई करवा दीजिए। तो पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने 15 अप्रैल की तारीख इनको दी कि 15 अप्रैल को हम इसकी सुनवाई करेंगे। आज 15 अप्रैल है और सोमवार को जब ये मामला सूची पर सूचीबद्ध हुआ, टाइम इसका हुआ, तो अभिषेक मनु सिंघवी वहां पहुंच गए। अब अभिषेक मनु सिंघवी को, कपिल सिब्बल को, कुछ दूसरे जो सीनियर वकील हैं उनको कोई किस लिए हायर करता है, अपनी पैरवी के लिए नियुक्त करता है और बड़ी भारी भरकम फीस देता है, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। इन लोगों की छवि कुछ ऐसी है कि ये जाकर के कोर्ट में खड़े होंगे और आधी राहत तो वैसे ही मिल जाएगी। लेकिन इधर हम देख रहे हैं जो कोर्ट्स का रुख है, चूंकि ये लोग जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, जो बयानबाजी करते हैं, वो इस भ्रष्टाचार के बारे में नहीं करते। ये और बहुत सारी राजनीतिक बयानबाजियां कर रहे हैं और कई बार तो इनकी बयानबाजियों से ऐसा लगता है कि जैसे कोर्ट जो फैसले ले रही हैं, यानी इनको न्यायिक हिरासत में भेजने के जो फैसले ले रही हैं, जैसे वो भी किसी राजनीतिक दबाव में है या राजनीति से प्रेरित है। मतलब एक तरीके से ये कोर्ट के विवेक पर, कानून के राज पर और जो जस्टिस बैठे हुए होते हैं, जो जज बैठे हुए होते हैं फैसले लेने वाले, उन पर भी ये एक तरीके से सवाल खड़े करते हैं।
तो अगर इनको एक के बाद एक झटके मिल रहे हैं और 15 अप्रैल को भी अभिषेक मनु सिंघवी ने वही सब जी राजनीतिक कारणों से चुनाव प्रचार से रोकने के लिए इनको गिरफ्तार किया गया है, तो जस्टिस ने साफ कह दिया कि भाई हम करीब से करीब तारीख अगर दे सकते हैं सुनवाई के लिए तो वो 29 अप्रैल है, इससे पहले नहीं। यानी इनको जो उम्मीदें थी कि अभिषेक मनु सिंघवी को खड़ा करेंगे तो तत्काल तारीख मिल जाएगी, तत्काल सुनवाई हो जाएगी, तत्काल राहत की संभावनाएं, मतलब विंडो खुल जाएंगी, दरवाजे खुल जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक तो डेवलपमेंट आज का ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस इश्यू किए हैं, ईडी को कहा है कि आप 24 अप्रैल तक अपना जवाब दीजिए। जो जो ये लोग कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को जो गिरफ्तार किया गया है उस पर आप अपना पक्ष 24 अप्रैल तक रख दीजिए और हम फिर 29 अप्रैल से इसकी सुनवाई करेंगे। यानी 29 अप्रैल को भी सुप्रीम कोर्ट से कोई राहत नहीं मिलने वाली है इनको, उसकी आगे सुनवाई चलेगी। तो अरविंद केजरीवाल और उनकी जो टीम थी, उनकी जो पार्टी थी, उसको एक तरीके से ये बड़ा झटका लगा है कि वो तत्काल सुनवाई पूरी करवा करके और कोई राहत की विंडो ढूंढ रहे थे तो वो उनको नहीं मिल रही है। दूसरा बड़ा झटका आज, दूसरा बड़ा अपडेट ये है कि जो के कविता है, के चंद्रशेखर राव की बेटी, उनको आपको याद होगा कि अभी एक कोर्ट के आदेश के बाद सीबीआई भी तिहाड़ में उनसे पूछताछ के लिए गई थी। पूछताछ के बाद उनको हिरासत में ले लिया था और सीबीआई की हिरासत की अवधि चूंकि आज खत्म हो रही थी तो इनको पीएमएलए कोर्ट में, राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया और सीबीआई ने कहा कि साहब ये जांच में सहयोग नहीं कर रही हैं, वैसे इनसे जो जानकारी हमें लेनी थी वो हमने ले ली है, तो अब इनको न्यायिक हिरासत में यानी वापस तिहाड़ जेल भेजा जा सकता है। जो इनके वकील थे के कविता के, वो तो लगातार ईडी की हिरासत का भी विरोध कर रहे हैं, सीबीआई की पूछताछ, सीबीआई ने जो हिरासत में ली, जो पूछताछ की, उस उसमें भी उनको परेशानी है। वो चाहते थे कि साहब इनके 16 साल के बेटे के एग्ज़ाम हैं तो एक डेढ़ महीने के लिए अंतरिम जमानत दे दी जाए, वो भी नहीं हुआ। अब जो पीएमएलए कोर्ट है उसने अरविंद केजरी के कविता को 23 अप्रैल तक वापस तिहाड़ भेज दिया है कि 23 अप्रैल तक आप न्यायिक हिरासत में ही रहेंगी। तीसरा अपडेट, मतलब ये दो झटके आप समझिए, एक अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से मिला कि तत्काल कोई सुनवाई नहीं हो रही है, 29 अप्रैल से जाकर के सुनवाई होगी। दूसरा झटका इसी मामले में, शराब घोटाले में ही के कविता को लगा है कि पीएमएलए कोर्ट ने उनको वापस तिहाड़ भेज दिया है और सीबीआई की हिरासत में उनसे जो भी पूछताछ होनी थी वो हुई। तीसरा जो अपडेट है वो ये है कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान अरविंद केजरीवाल से मिलने के लिए तिहाड़ गए थे और मुलाकात हो गई, आधा घंटा उनकी बातचीत भी हुई। बाहर आकर के उन्होंने कैमरों पर राजनीतिक बयानबाजी की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर ही एक तरीके से लांछन लगाने की चेष्टा की गई, जैसा आम आदमी पार्टी के छोटे मोटे प्रवक्ता से लेकर के और जो इनके सो कॉल्ड वरिष्ठ नेता हैं वो करते हैं, उससे कुछ अलग भगवंत मान ने नहीं किया। उन्होंने कहा जी एक शीशे के उस पार अरविंद केजरीवाल को बैठाया गया था, इस तरफ मैं बैठा था, वो शीशा भी बड़ा गंदा सा था जी, और हमारी फ़ोन से आपस में बातचीत कराई गई, इंटरकॉम समझ लीजिए, फ़ोन समझ लीजिए। और मैंने अरविंद केजरीवाल से पूछा आप तुसी कैसे हो? उन्होंने कहा कि मैं तो ठीक हूँ, पंजाब की बताओ, पंजाब में सब ठीक है ना, सबको बिजली मिल रही है ना, पानी मिल रहा है ना, मतलब एक पॉलिटिकल बयानबाजी। दूसरे इन्होंने कहा कि साहब उनके साथ वहाँ क्रूर अपराधियों और आतंकवादियों जैसा बिहेव किया जा रहा है, बल्कि उनके परिवार वालों को भी तसल्ली से बात करने की छूट होती है। अरविंद केजरीवाल ने ऐसा क्या कर दिया है, कौन सा इतने बड़े अपराधी हैं कि हमें भी फेस टू फेस मुलाकात नहीं कराई करने दी गई। मतलब तमाम तरह की बयानबाजी जो भगवंत मान कर सकते थे वो उन्होंने बाहर निकल करके की है। लेकिन इन तीन घटनाओं से एक बात साफ है, भगवंत मान की ही अगर बात करें, अरविंद केजरीवाल की ही बात करें, तो इससे पहले तो एक वीडियो वायरल हुआ था ना एक बार कुछ महीने बल्कि डेढ़ साल, एक से डेढ़ साल पहले जब ये सब कार्रवाइयाँ चल रही थी और उसमें ये सौरभ भारद्वाज कह रहे थे कि तिहाड़ जेल तो अपनी है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ सारी सुख सुविधाएँ आप लोगों को मिलेंगी। एक वीडियो अरविंद केजरीवाल का आया था जब विजय नायर को गिरफ्तार किया गया था, तब इन्होंने कहा था, 2022 की बात है, कि साहब विजय नायर जैसे छोटे मोटे कार्यकर्ता को अगर गिरफ्तार किया जा सकता है तो आप समझ लीजिए कि आप सब अब गिरफ्तार होंगे, गिरफ्तारी के लिए तैयार हो जाइए, हम डरते नहीं हैं। मतलब 2022 में ही अरविंद केजरीवाल को इस बात का एहसास हो गया था कि अगर ईडी विजय नायर की गर्दन तक पहुंच चुकी है तो अब इनमें से कोई बचेगा नहीं, क्योंकि वो सबसे कमजोर कड़ी थी और वही कड़ी थी साउथ ग्रुप और अरविंद केजरीवाल के बीच में जो वो 100 करोड़ रुपए की रिश्वत का आदान प्रदान होना था जो तय हुई थी, उसमें अहम कड़ी विजय नायर थे। तो इनको तो पता था बहुत अच्छे तरीके से। अब क्यों चिल्ला रहे हैं, अब क्यों इसे राजनीतिक रूप देने की कोशिश कर रहे हैं? तो अपडेट आज का सबसे बड़ा ये है, अगर मैं कंक्लूड करूं कि अरविंद केजरीवाल को कोई राहत नहीं मिल रही है, ना पीएमएलए कोर्ट से, ना हाई कोर्ट से, ना सुप्रीम कोर्ट से। ना हाई कोर्ट ने तत्काल सुनवाई के लिए कोई जल्दबाजी दिखाई कि ये कोर्ट पहुंचे और बस जस्टिस बैठ गई और इनकी सुननी शुरू कर दी। चार दिन बाद की तब भी तारीख मिली थी उनको, और तब तो स्वर्णकांता शर्मा ने एक तरीके से, वो कहते हैं ना कि इनको पूरी तरीके से जो इनकी सफाइयां हैं, जो इनकी दलीलें हैं, जो राजनीतिक आरोप हैं, उसमें पूरी तरह बैकफुट पर धकेल दिया था, ये कहते हुए कि ईडी के पास सारे तथ्य हैं, सब सबूत हैं और कोर्ट ने उनको देखा है, देख लिया है, संतुष्ट हैं और जो ये एलिगेशन लगा रहे हैं वो राजनीति से प्रेरित हैं। इस पूरी घटना का, पूरे भ्रष्टाचार का, पूरे घोटाले का, शराब घोटाले का, रिश्वतखोरी का केंद्र से लेना देना नहीं है, ईडी और अरविंद केजरीवाल के बीच का मामला है। सुप्रीम कोर्ट में कोई जल्दबाजी नहीं। इन्होंने कहा कि 19 अप्रैल से आप सुनवाई शुरू कर दीजिए, उसके लिए भी सुप्रीम कोर्ट तैयार नहीं हुआ। और दत्ता साहब हों या खन्ना साहब हों, उन्होंने कहा कि 29 अप्रैल से हम सुनवाई शुरू करेंगे। मतलब दो हफ्ते के लिए अभी सुप्रीम कोर्ट में भी मामला टल गया है। और आज इनकी वो हिरासत अवधि, न्यायिक हिरासत अवधि भी ख़त्म हो रही है, जो पीएमएलए कोर्ट ने 15 अप्रैल तक इनको तिहाड़ भेजा था, उस पर भी अब औपचारिकता ही है। अतीत की सारी घटनाओं को अगर हम देखें तो उसमें हमें पता चलता है कि हर चौदह दिन बाद इनकी न्यायिक हिरासत बढ़ती जाती है, ये जेल में ही रहते हैं। तो अब वो भी एक खबर आने वाली है पीएमएलए कोर्ट से, इनकी वो हिरासत अवधि भी अब बढ़ने ही वाली है, ये रिहा होने वाले नहीं है। अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।